नमस्क्राइब दोस्तों आज जानते हैं लव लाइफ के बारे में कन्या राशी का क्या कहता है और क्या है उनके सुत्रू यदि आपकी राशी कन्या राशी है तो आपके ये है दो हजासत रा काफी अच्छा है जो लोग एफ विवाहित हैं और विभा करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए भेफरस्ताभ जदी ही आने वाला है और यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आपके घर में नना मुनना में आने की संभाव न दिखाई जा रही है देखा जा रहा है कन्या राशी का दो हजा सत्रा काफी अच्छा रहेगा जिसके उपर देखा जाए तो कन्या राशी को जितने भी चीजे हैं पर जदी ही मिलने लगेंगी यदि वह फ्रेम विवा हो या फिर चैसा भी विवा हो यदि आपके हाँ से कोई रिस्ता छूट गया है तो आपके पास बहर रिस्ता जदी ही वापसा जाएगा और आपके लिए रिलेशन्शिप में रहने की कोशिश करेगा यदि आप 2017 में कोशिश कर रहे हैं नए विवा के लिए या फिर कोई पर्पोजल के लिए तो आपको दोका देने वाले लोग भी इस साथ में काफी बिढ़ेंगे लेकिन आपके आत्मवल के गारण आपको कोई भी नुकसार नहीं पहुचा पाएगा यदि करन्याराशी वाले सोच रहे हैं किसी को पर्पोज करने की या फिर किसी को प्रिम प्रस्ताप देने की सोच रहे हैं तो सोच समझ कर विचार करने के बाद ही इस निर्ने को ले ताकि आपकी जिन्दी में चूब ही आए उसे ध्यान से समझे और समझने दे ताकि आपको कोई भी परेशा नहीं नहीं कन्याराशी वालों के लिए वैसे 2017 काफी अच्छा रहेगा लेकिन 12 माई से लेकर 12 अगस्त तक उनका काफी अच्छा रहेगा यदि वह किसी को मन ही मन चाहने लगे हैं तो वह भी अपनी बात कह देगे और उसे अपनी लाइप में ले आएंगे तो कन्याराशी को मिलाकत हो जा सकता काफी अच्छा है मेरी इस वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले